हेलो चैम्पियंस, तो friction force में आज हम ब्लॉक और ब्लॉक की जो प्रॉब्लम है उसको डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही इससे प्रीवियस जो लेक्चर था friction force का, उसमें भी हमने ब्लॉक और ब्लॉक की जो प्रॉब्लम वो डिस्कस की थी, उसके कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट समझे थे। और उससे पहले दो लेक्चर्स में हमने friction force के बारे में जो बेसिक कॉन्सेप्ट बनते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन के as well as static friction के, वो सब हमने डिस्कस किया था बेटा। ठीक है, तो आज की जो क्लास है, अगर बाय the way इस क्लास को अटेंड करने से पहले बाय the way आपने वो तीन लेक्चर्स मिस कर दिए किसी भी वजह से, तो आप उन लेक्चर्स को पहले एक बार देखिए, उनमें जो बेसिक्स हैं friction force के कॉन्सेप्ट्स हैं उनको समझिए, और उसके बाद में एटलीस्ट ब्लॉक और ब्लॉक का जो लेक्चर है वो कम से कम अटेंड करें इस लेक्चर को अटेंड करने से पहले। तो आपको ये जो लेक्चर्स हैं, ये जो लेक्चर होने वाला है आज का, ये आपको अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो देखिए इसमें दो ब्लॉक दिए हमें, एक फाइव के जी का ब्लॉक है, ब्लॉक है, एक एट के जी का ब्लॉक है। दोनों के बीच में जो फ्रिक्शन कोफिशिएंट दिया है ज़ीरो पॉइंट फोर, और नीचे वाली जो ग्राउंड के साथ में जो सरफेस है वो आपकी स्मूथ है, यानी फिर उस पर फ्रिक्शन कितना है, ज़ीरो है, राइट। एक फोर्स अप्लाई किया गया है एट के जी ब्लॉक पर, और जी की वैल्यू भी गिवन है। पूछा क्या है, find the maximum value of F such that both blocks move together. क्या कह रहा है कि एफ की हमें मैक्सिमम वैल्यू क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है, सो that कि दोनों ब्लॉक्स के बीच में, मतलब ये वाला जो ब्लॉक हो गया अपर ब्लॉक फाइव के जी और एट के जी वाला जो सेकंड ब्लॉक हो गया, इन दोनों के बीच में क्या रहे, कोई मूवमेंट ना हो, यानी कोई भी स्लाइडिंग ना हो किसी तरह की भी। तो इस तरह से हमें एफ की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। धीरे धीरे जैसे जैसे होगा बेटा, क्योंकि ये स्मूथ सरफेस है, एफ थोड़ा लगेगा तो दोनों ब्लॉक साथ में ही चलेंगे। फिर अगर एफ को हम और इंक्रीज करेंगे तो भी दोनों ब्लॉक साथ में चलेंगे। लेकिन एक पॉइंट ऐसा आएगा, क्योंकि ऊपर वाला जो ब्लॉक है, इन दोनों के जो सरफेस है, ये वाली सरफेस है, ये सरफेस रफनेस की वजह से इसमें फ्रिक्शन है, तो ऊपर वाले ब्लॉक पर आप देखते हो, अगर इसका फ्री बॉडी डायग्राम आप बनाते हैं तो आपको देख समझ में आएगा कि ऊपर वाला ब्लॉक ब्लॉक को आगे की डायरेक्शन में, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करने के लिए केवल friction force ही क्या है आपका रिस्पॉन्सिबल है, राइट। तो ये क्या क्या काम करें, जैसे जैसे एफ की वैल्यू बढ़ेगी वैसे वैसे उसमें फ्रिक्शन, उस सरफेस पर फ्रिक्शन की वैल्यू बढ़ती जाएगी, friction force की वैल्यू बढ़ती जाएगी। और एक टाइम ऐसा आएगा जब आपकी जो लिमिटिंग फ्रिक्शन है, यानी मैक्सिमम वैल्यू है फ्रिक्शन की, कौन से स्टैटिक फ्रिक्शन की इस सरफेस के बीच में, वो आपकी क्या होगी, पहुंच जाएगी, मतलब वो आपकी क्रॉस हो जाएगी। और उस जैसे ही वो क्रॉस होगी वैसे ही इस पर स्लाइडिंग शुरू हो जाएगी। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है। मतलब जैसे वो फोर्स एफ को जैसे जैसे हम इंक्रीज करेंगे तो वैसे F increase, friction force increase होगा, और friction force की एक वैल्यू ऐसी आएगी जिससे कि क्या होगा कि यहाँ पर दोनों के बीच में, मतलब जैसे एफ इंक्रीज हो रहा है friction force भी इंक्रीज हो रहा है, एक वैल्यू पर जाके ये उससे ज़्यादा इंक्रीज नहीं हो सकता। यहाँ पर जो फोर्स लग रहा है ना दोनों के सरफेस के बीच में, वो उस वैल्यू friction force उसको एक्सीड नहीं कर सकता, मतलब वो लिमिटिंग वैल्यू आ गई फ्रिक्शन की। और जैसे ही एफ की वैल्यू और इंक्रीज होगी कैपिटल एफ की, तो वैसे ही उस, अ, दोनों सरफेस के बीच में, क्योंकि friction force अब आगे और इंक्रीज नहीं कर सकता, दोनों सरफेस के बीच में क्या होगा, स्लाइडिंग शुरू हो जाएगी बेटा। उस वैल्यू को, उस एफ की उस वैल्यू को, उस मैक्सिमम वैल्यू को हमें कैलकुलेट करना है। ये क्वेश्चन में गिवन है। क्वेश्चन ठीक से समझ में आ गया? अब चलो सोल्व करते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन के लिए क्या करेंगे हम, सिंपल ये कह रहा है कि दोनों ब्लॉक्स मूव टुगेदर, तो बिल्कुल हम इसको क्या मानेंगे बेटा कि भी दोनों जो ब्लॉक हैं वो एक साथ मूव कर रहे हैं, तो दोनों का जो कॉमन एक्सेलरेशन है सपोज वो ए है ना, और फोर्स कौन सा, तो हम इसको दोनों ब्लॉक्स को एक सिस्टम मान लेंगे, सिस्टम अज्यूम कर लेंगे, यानी दोनों ब्लॉक्स को हम पॉइंट मास अज्यूम कर लेंगे। और फोर्स कौन सा लग रहा है इस पर, एफ लग रहा है, एक्सटर्नल फोर्स। जो इस यहाँ पर जो friction force अप्लाई करेगा, मतलब दोनों सरफेस के बीच में, कौन सी जगह, यहाँ पर ये वाली सरफेस के सरफेस पर जो friction force लगने वाला है, उस friction force की वैल्यू, क्योंकि हमने इन दोनों ब्लॉक्स को क्या कर लिया, एक सिस्टम अज्यूम कर लिया, तो ये आपके इंटरनल फोर्स बन जाएंगे, क्योंकि इस पर friction force, अपर ब्लॉक पर friction force आपका इस डायरेक्शन में काम करेगा, और जो लोअर ब्लॉक होगा इस पर इस डायरेक्शन में फोर्स काम करेगा। ऐसा है नहीं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि दोनों के जो मूवमेंट है वो कहाँ पर है, अपवर्ड डायरेक्शन में है। तो ये वाला जो इस पर जो friction force काम करेगा वो अपवर्ड डायरेक्शन में करेगा, और इस वाले ब्लॉक पर friction force काम करेगा वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में। बेटा ये हम डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस क्लासेस में ना, तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, राइट। तो ये हमारा किसके लिए कर रहे हैं, दोनों को सिस्टम मान रहे हैं, तो ये हमने एफ इस पर ले लिया और एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में कितना है, थर्टीन जी हो जाएगा, राइट। एन को मान लेते हो अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, friction force कुछ है नहीं बेटा, तो सिंपल सी बात है इसमें कि एफ is equal to हमारा क्या होगा, अगर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की बात करते हैं, F is equal to M A, M कितना है सिस्टम का, थर्टीन है, so thirteen A, so A is equal to F by F by thirteen, right, F by thirteen. ये हमारी पहली इक्वेशन आ गई। अगर ये क्या कर रहे हैं, एक साथ मूव कर रहे हैं, ठीक है। अब पूछा क्या है कि भाई एफ की वैल्यू मैक्सिमम होगी, मैक्सिमम वैल्यू किस पर डिपेंड करेगी, हमारे friction force पर डिपेंड करेगी। तो इसको हम लिमिटिंग फ्रिक्शन रख सकते हैं बिल्कुल। उसके लिए हम क्या करें, अब, अब हम क्या करते हैं कि भाई जो इंडिविजुअल ब्लॉक्स हैं उनके लिए इक्वेशन निकाल देते हैं बेटा, ठीक है। इंडिविजुअल ब्लॉक्स के लिए इक्वेशन लिख देते हैं। चलो तो कैसे करेंगे, देखो एक बार थोड़ा सा और मैं हल्का सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो अपर ब्लॉक है फाइव के जी का, इस पर फ्रिक्शन कौन सा लग रहा है बताओ मुझे, फ्रिक्शन कौन सा लग रहा है, फ्रिक्शन आपका अपवर्ड डायरेक्ट फॉरवर्ड डायरेक्शन में एफ लग रहा है, राइट। और इसका मोमेंट कितना है, ए एक्सेलरेशन से, ये हमने कॉमन एक्सेलरेशन माना है तो ए एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। और कोई फोर्स इस पर, कोई भी फोर्स नहीं है सर, एम जी और एन तो वो कर लेंगे कैलकुलेट ना, हाँ उसमें तो कोई इश्यू नहीं है। सो चलो कर लेते हैं, इसको भी कर लेते हैं, दिखा देते हैं, शो कर देते हैं। ये एम जी हो गया और अपवर्ड डायरेक्शन में जो ये जो सरफेस हो गई ये वाले, इस पर एन अपवर्ड डायरेक्शन में एन वन मान लेते हैं इसको, let us assume it is N one. तो ये आपका हो गया इसका डायग्राम, और फ्री बॉडी डायग्राम पॉइंट मास लेके कर सकते हो, एक ही बात आएगी। सो बेसिकली क्या हुआ, F is equal to horizontal direction में हम बात करें तो F is equal to five A आ गया बेटा, राइट। ये आपकी सेकंड इक्वेशन आ गई। तो अब ये एफ की वैल्यू हमें पता है, ये कितना है, ये मैक्सिमम हो सकता है कितना, लिमिटिंग फ्रिक्शन के बराबर। और लिमिटिंग फ्रिक्शन कितना होगा, लिमिटिंग फ्रिक्शन होगा म्यू एम जी, है ना, म्यू एन, एन कितना आएगा, एन वन एम जी आएगा बेटा। सो ये आपका म्यू एन वन यानी N one equal to M G, अगर इसमें देखेंगे इसको बैलेंस करेंगे, वर्टिकल डायरेक्शन बैलेंस करेंगे ना, अपर ब्लॉक को फोर्स बैलेंस करेंगे उस पर, तो mu equal to M G, M कितना आ गया, चलो एम जी लिख लेते हैं इसको, इक्वल टू फाइव ए, एम कितना आ गया बताऊँ, म्यू, म्यू कितने, म्यू की वैल्यू पुट करो फटाफट, zero point four into M, M की वैल्यू कितनी फाइव है, इंटू जी, जी की वैल्यू टेन है, फाइव ए, सो फाइव से फाइव कैंसिल, यानी ए इज इक्वल टू आपका आ गया four metre, four metre per second square. ये हमारे पास में ए की वैल्यू आ गई। और ए की वैल्यू अगर हम रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर एक हमने क्या किया है, एफ को मैक्सिमम कर दिया, क्योंकि एफ की जो वैल्यू किस पर डिपेंड करेगी, कैपिटल एफ की वैल्यू करेगी कि भाई यहाँ पे स्लाइडिंग शुरू ना हो, तो वो कितना फोर्स मैक्सिमम लग सकता है उसी पर डिपेंड करेगी, स्लाइड मतलब लिमिटिंग वैल्यू पर डिपेंड करेगी बेटा। तो वही हमने किया है, ये लिमिटिंग वैल्यू होगी हमारी, ठीक है। हाँ, तो ए की वैल्यू आ गई, तो ए मैक्सिमम ये हो सकता है कि इस फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से, इसका मतलब क्या हुआ कि फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की एक्सेलरेशन से अगर दोनों ब्लॉक मूव कर रहे हैं, अगर फर्दर एक्सेलरेशन बढ़ाया जाता है तो दोनों का जो एक्सेलरेशन है वो क्या होगा, अलग अलग हो जाएगा, एक साथ मूव नहीं करेंगे। और क्या होगा, जो नीचे वाला ब्लॉक है वो उसका एक्सेलरेशन ज़्यादा होगा फॉरवर्ड डायरेक्शन में, इसका एक्सेलरेशन कम होगा, तो ये पीछे छूटता जाएगा और ये आगे चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारी क्या आएगी, एफ मैक्सिमम आ जाएगी। फर्स्ट इक्वेशन से देखो, एफ मैक्सिमम, एफ मैक्सिमम क्या निकाल लिया हमने, ए मैक्सिमम है ये, है ना, और ये भी हमारा एफ मैक्सिमम रखा था हमने, उससे निकला है हमारा ए मैक्सिमम निकला आया, ए मैक्सिमम के लिए यहाँ पर रखेंगे एफ मैक्सिमम आ जाएगा बेटा। तो ये थर्टीन इंटू ए, ए क्या है, फोर है, सो फिफ्टी टू न्यूटन।
ये हमारा एफ, एफ मैक्सिमम आ गया। मतलब अगर 52 न्यूटन से ज़्यादा फोर्स लगता है तो क्या होगा, आपके स्लाइडिंग शुरू हो जाएगी। क्वेश्चन ज़्यादा मुश्किल नहीं था, बस कॉन्सेप्ट आपको थोड़ा सा क्लियर होना चाहिए कि भाई कौन लिमिट कर रहा है किसको, मोशन को लिमिट कौन कर रहा है। अगर हम जैसे जैसे एफ की वैल्यू बढ़ाते जाएंगे लिमिटिंग फ्रिक्शन पहुंच जाएगा यहाँ पर सरफेस पर, और लिमिटिंग फ्रिक्शन के बाद में स्लाइडिंग शुरू हो जाएगी। उसी वैल्यू तक आपका क्या रहेगा, दोनों ब्लॉक साथ में मूव करेंगे। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो इस क्वेश्चन में क्या दे दिया आप, इसमें यहाँ पर ये चेंज कर दिया, सेम है क्वेश्चन तो, लेकिन कह, अब कह रहा है कि भाई नीचे वाला जो ब्लॉक है उस पर भी क्या आ गया आपका friction force आ गया, राइट। तो अब क्या कह रहा है, find maximum value of F such that both the blocks move together. वही कह रहा है कि दोनों ब्लॉक क्या कर रहे हैं, साथ में मूव करने चाहिए। तो बेटा ए कॉमन ले लेते हैं, बिल्कुल। अब मैं फ्री बॉडी डायग्राम नहीं बना रहा हूँ, वो आप कर लेंगे। मैंने इसको सिस्टम मान लिया, ए कॉमन बना दिया इसका। So A M A equal to net force देख लेते हैं, चलो उससे देखते हैं सेकंड लॉ के हिसाब से ना। नेट फोर्स कौन सा रहेगा इस पर, एक्सटर्नल फोर्स आपका एफ रहेगा। अगर इसको यहाँ पर एफ वन है friction force, कौन कितना ले लेते हैं इसको, अज्यूम, let us assume कि यहाँ पर friction force जो कि इस पर ये लगेगा एफ वन लगेगा, इस पर एफ वन ऐसे लगेगा, डायरेक्शन तो आपको पता ही होगी एफ वन। और यहाँ पर ये वाली जो सरफेस है इस पर भी ब्लॉक पर एफ वन, एफ टू ले लेते हैं इसको, एफ टू आपका कहाँ लगेगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। क्लियर है, वेरी गुड। अब हम इसके लिए इक्वेशन लिख देते हैं बेटा, तो इक्वेशन चलो इसी पे इसी इंक से ले लेते हैं। तो इक्वेशन लिखो, कॉमन एक्सटर्नल फोर्स कौन सा, एफ वन तो आपका इंटरनल फोर्स बन गया। अगर हम इसको सिस्टम मान लेते हैं, दोनों ब्लॉक्स को एक सिस्टम ले लेते हैं तो, तो एक्सटर्नल फोर्स आपका एफ है वो, और ये एफ टू है। So net force F minus F two equal to M A, M कितना है, M one plus M two into A, right, into A. तो ये देखो आपका एफ हमें कैलकुलेट करना है एफ मैक्सिमम की value. So F minus F two equal to thirteen A, ये हमारे पास में फर्स्ट इक्वेशन आ गई, राइट। अब हम क्या कर रहे हैं, ए कॉमन ले लिया हमने ना, हाँ। अब जो ऊपर वाला ब्लॉक है, अपर ब्लॉक है, उसका भी फ्री बॉडी डायग्राम बना दो। फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे तो हमने लास्ट अभी उसमें किया ही था बेटा, तो सिंपल अब हम सीधी इक्वेशन लिख सकते हैं क्योंकि एक ही फोर्स काम कर रहा है ऊपर, F one. So F one equal to क्या आया, five A M A, Newton second law. ये हमारी सेकंड इक्वेशन आ गई। अब देखो क्या कह रहा है कि maximum value of F such that both blocks move together. इसका मतलब क्या कह रहा है, इसका मतलब ये कह रहा है कि भाई यहाँ पर दोनों ब्लॉक्स मूव एक साथ मूव होने चाहिए। एक साथ मूव होने का मतलब क्या है, अभी प्रीवियस क्वेश्चन में तो हमने किया ही था बेटा। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर स्लाइडिंग शुरू नहीं होनी चाहिए भाई, कहाँ पर, ये वाले सरफेस पर स्लाइडिंग शुरू नहीं होनी चाहिए। That means कि जो एफ कि एफ वन की जो मैक्सिमम वैल्यू हो सकती है वो कौन सी होती है, लिमिटिंग फ्रिक्शन हो सकती है। और वो लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू क्या होगी, लिमिटिंग फ्रिक्शन ऑब्वियसली एफ वन जो है हमारा क्या हो सकता है, मैक्सिमम वैल्यू इसकी mu N one, N one क्या होगा बेटा, फाइव जी नीचे की तरफ, अगर इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे किसका, ए ऊपर वाले ब्लॉक का, तो फाइव जी नीचे, फाइव जी अपवर्ड डायरेक्शन में कितना, एन वन, एन वन कहाँ पर है, इस पर, ये नीचे वाले ब्लॉक के अपर ब्लॉक पर रिएक्शन, सो ये एन वन ले लेते हैं और ये हमारा एफ वन हो गया, ठीक है। So N one is equal to क्या आया, फाइव जी, फाइव जी, राइट। और फ्रिक्शन कितना लगेगा, एफ वन, लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होगा, mu N one is equal to five A, second equation में पुट करें वैल्यू, यानी mu M G is equal to five A, यानी कि, और एम की वैल्यू कितनी है, एम ऑब्वियसली वैल्यू पुट करो फटाफट, म्यू की वैल्यू वहाँ पर जीरो पॉइंट फोर इंटू एम की वैल्यू फाइव इंटू जी की value ten is equal to five into A. जब हमने ये एफ मैक्सिमम कर दिया तो हमारा जो भी ए कॉमन, कॉमन मैक्सिमम क्या हो सकता है वो हमें मिल जाएगा बेटा, ठीक है ना, क्योंकि उसके बाद में तो क्या होगा, दोनों के एक्सेलरेशन अलग अलग हो जाएगा। सो फटाफट इसको कैलकुलेट करो, फाइव यानी ए इज इक्वल टू कितना आ गया, फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये हमारा ए मैक्सिमम हो सकता है। तो चलो ठीक है, ए मैक्सिमम के लिए वैल्यू रखो यहाँ पर। सो एफ वन हमारा ये तो हमने कर ही दिया। सो एफ टू कितना हो सकता है, देखो एफ टू, एफ टू तो बिल्कुल जब मूवमेंट शुरू हो ही चुकी है तो एफ टू तो मैक्सिमम रहेगा बेटा, है ना, क्योंकि उसने तो लिमिटिंग को, क्योंकि मूवमेंट क्या होगी, अगर एफ टू ही हमारा यहाँ पर मूवमेंट दोनों ब्लॉक मूव कर, साथ में मूव करने का मतलब यहाँ से तो मूवमेंट शुरू हो ही चुकी है, तो एफ टू की तो वैल्यू क्या पहुँच चुकी है हमारी, एफ टू मैक्स तो पहुँच ही चुकी है, लिमिटिंग वैल्यू तो पहुँच ही चुकी है एफ की, तो, तो इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है, ठीक है। तो हमारी जो इक्वेशन आ जाएगी थर्ड इक्वेशन, ये तो हमारे सेकंड इक्वेशन से वैल्यू आ गई है ना, थर्ड इक्वेशन क्या आएगी, F two equal to mu N two, अगर यहाँ पर रिएक्शन है फोर्स एन टू, वो कितना होगा बेटा, इतना तो आप सीख ही गए हो अभी, M one plus M two G into mu, mu कौन सा, ये वाला म्यू, तो ये आपका हो गया zero point three into M one plus M two, है ना। ये फ्री बॉडी डायग्राम से एन टू निकाल ही सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, वो M one plus M two G के इक्वल होगी। सो ये thirteen into ten, so it is thirty nine, क्या आ गया, थर्टी नाइन न्यूटन आ गया। किसकी वैल्यू, एफ टू की वैल्यू। सो यहाँ पर एफ टू की वैल्यू हमें मिल गई, क्योंकि ये तो पहले ही लिमिटिंग फ्रिक्शन को क्रॉस कर चुका ना, मूवमेंट शुरू हो गई है किस पर, यहाँ पर, ठीक है, ओके। ये नहीं होनी चाहिए, बस यहाँ पे मूवमेंट नहीं होनी चाहिए, तो वो लिमिटिंग फ्रिक्शन से एफ वन की वैल्यू ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। कितनी हो सकती है मैक्सिमम, एफ वन के इक्वल हो सकती है भाई, म्यू एम जी के इक्वल हो सकती है। और उसने मैक्सिमम वैल्यू पूछी है बेटा, वही कॉन्सेप्ट जो लास्ट लेक्चर लास्ट क्वेश्चन में किया था हमने, वही कॉन्सेप्ट हम इसमें अप्लाई कर देंगे।
ओके, सो ये देखो, इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। फर्स्ट इक्वेशन को मैं वैल्यू पुट करो, एफ टू की वैल्यू हमें पता है, एफ वन की वैल्यू हमें पता है, ए ए की वैल्यू हमें पता है, सो एफ मैक्सिमम आ जाएगा। एफ मैक्सिमम, क्योंकि एफ टू को भी हमने मैक्सिमम बना दिया था इधर, ये थर्टीन, ए कितना है? Four, thirteen into four plus आपका एफ टू, एफ टू कितना है? थर्टी नाइन, यानी फिफ्टी टू प्लस थर्टी नाइन कितना आ गया बेटा? One nine, so nine one newton. F maximum is equal to ninety one newton. ये हमारा आंसर हो गया किसके लिए? एफ मैक्सिमम हो गई हमारे इस केस में, जब कौन सा नीचे वाले सरफेस पर भी, ग्राउंड पर भी, ग्राउंड और ब्लॉक के बीच में भी क्या दिया है? फ्रिक्शन दिया है। अगर जब ग्राउंड और ब्लॉक के बीच में फ्रिक्शन कम था तो मैक्सिमम वैल्यू क्या, दोनों को मूव मतलब एक साथ मूव करवाने के लिए क्या चाहिए था बेटा? 52 न्यूटन मैक्सिमम फोर्स अप्लाई कर सकते हैं। अब इसको ओवरकम और करना, बात वहीं की वही है, केवल इसने फ्रिक्शन को ओवरकम किया है, ये वाला वो तो 52 ही है। ठीक है, समझ में आया बात? हाँ, केवल इसमें जो ये फ्रिक्शन लगा, इस पर एफ टू लगा, जो एक्स्ट्रा आ गया उसको ओवरकम करने के लिए एक्स्ट्रा फोर्स लगा दिया, बस इतनी सी बात हुई है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये तीन ब्लॉक की प्रॉब्लम है, तो ये भी आती है आपके, है ना, जो अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। देखो इसमें सिंपल सा कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर रहेगा तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, चाहे दो ब्लॉक की प्रॉब्लम दे आपको या तीन ब्लॉक की प्रॉब्लम दे। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो फिर दिक्कत आएगी बेटा कि लिमिटिंग friction क्या होता है, स्लाइडिंग कब शुरू होगी, एफ की वैल्यू कैसे चेंज करेगी, मतलब मैं हम या फिर जो फ्रिक्शन है दोनों के बीच में वो कैसे चेंज कर रहा है। हमेशा लिमिट, लिमिटिंग फ्रिक्शन नहीं रहेगा दोनों, जब तक स्लाइडिंग शुरू नहीं होगी। देखो स्लाइडिंग शुरू हो गई तब तक तो फ्रिक्शन की वैल्यू क्या बन गई, दोनों सरफेस के बीच में लिमिटिंग फ्रिक्शन पहुंच गया वैल्यू उसकी। और अगर स्लाइडिंग शुरू नहीं हुई है तो आपकी जीरो से लेके लिमिटिंग फ्रिक्शन तक कुछ भी वैल्यू हो सकती है, राइट। तो ये चीज़ हमें चलो चेक करते हैं। ओके, ये क्वेश्चन में क्या गिवन है हमें, देखो ये कह रहा है कि अब इसने तीन ब्लॉक ले लिए हैं वन वन के जी के, राइट। और ये वाले जो सरफेस है इन दोनों को ऊपर वाले ब्लॉक के, यहाँ पर म्यू की वैल्यू 0.8 है, नीचे वाले सरफेस पे 0.3 है, और फ्रिक्शन फोर एक एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया है किस पर, अपर ब्लॉक पर। पूछा क्या है, find the maximum value of F such that all three blocks move together. Move together वाला केस है कि भाई आपके तीनों जो ब्लॉक हैं वो एक साथ मूव कर रहे हैं, तो सिंपल सा केस बनता है, तीनों ब्लॉक्स को हम क्या करेंगे, एक कॉमन ले लेंगे तीनों का, और वो क्या होगा, A is equal to total force external force by तीनों को सिस्टम मान लेंगे ना, By M one plus M two plus M three, यानी तीन कितना हो गया, one plus one plus one three हो गया बेटा। तो ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन आ गई सीधी सी। ए कॉमन ले लिया हमने, ए सी लिख लो या एक ही बात है, ए लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे। ओके, अब क्या होगा, अब ये देखो कि भैया मैक्सिमम वैल्यू कैसे निकालेंगे इसकी एफ की। ये तो हमें समझ में आ गया कि F by three equal to A, A common है, लेकिन मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, मैक्सिमम वैल्यू डिपेंड करेगी कि भाई यहाँ पे स्लाइडिंग हो सकती है। देखो कौन सी सरफेस पे, इस सरफेस पे स्लाइडिंग हो सकती है, या तो यहाँ पे स्लाइडिंग पॉसिबल है या फिर यहाँ पे स्लाइडिंग पॉसिबल है। तो हमें दोनों केस कंसिडर करने पड़ेंगे, पता चले कि भी कौन से पे स्लाइडिंग पॉसिबल है, वो एक बार हमें क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा, और उसी से हमारी एक कॉमन की वैल्यू आएगी और एक कॉमन से हमें एफ मिलेगा, राइट। ओके, तो कौन सा अज्यूम करें, देखो बाद में तो हमें एक्सपीरियंस जब हो जाएगा, क्वेश्चन इस तरह के सोल्व कर लेंगे आप, तो समझ में आ जाएगा कि कहाँ पर है, पर फिर भी उस टाइम पर भी आपको थोड़ा सा क्या रहना है, अवेयर रहना है बेटा, नहीं तो गलती कर सकते हैं आप, राइट। चलो ठीक है, शुरू करते हैं इसको। तो इसके लिए हम क्या करें, हम पहले अज्यूम करते हैं कि ये वाला जो सरफेस हो गया इस पर स्लाइडिंग मतलब स्लाइडिंग शुरू हो सकती है। तो हम करते हैं कि भाई ये यहाँ पर ये जो वैल्यू है ये मान लेते हैं इस पर फ्रिक्शन एफ वन है, तो इस पर एफ वन इधर लगेगा एफ वन, इस पर एफ टू आपका इधर लगेगा एफ वन, किस पे, नीचे वाले ब्लॉक पे, मतलब ये ये नीचे एफ वन इधर लगेगा। ये मान लेते हैं यहाँ पर एफ टू है, एफ टू लग रहा है इस पर, कौन से पे लगेगा, एफ टू इसको इधर लगेगा ऊपर वाले ब्लॉक पे, और नीचे वाले ब्लॉक पे एफ टू आपका इधर लगेगा friction force, क्योंकि ये तो अल्टीमेटली किससे चल रहा है, आपके फ्रिक्शन से ही चल रहा है, ऑब्वियसली इस पर कोई फोर्स फोर्स नहीं है, और इस पर दोनों साइड में फ्रिक्शन है आपका, अपवर्ड फॉरवर्ड डायरेक्शन में भी है और बैकवर्ड डायरेक्शन में भी है, right. So let us assume कि भाई ये मूव कर रहा है तो कहाँ से शुरू करेंगे बेटा, ऑब्वियसली हम नीचे वाले ब्लॉक से शुरू कर लेते हैं क्योंकि उस पर एक ही फोर्स है। तो नीचे वाले ब्लॉक को देखो, हाँ बनाएं क्या इसका फ्री बॉडी डायग्राम, बनाने की ज़रूरत तो नहीं है पर चलो ठीक है बना देते हैं आपको होते हैं इसको आप बनाई बना चुके हैं ना, हम काफ़ी प्रैक्टिस कर चुके हैं। तो ये ऐसे होगा या यहाँ पे बना देते हैं, चलो ये देखो नीचे वाला हो गया, ठीक है, हाँ अच्छा बड़ा है तो बड़ा कर देते हैं इसको। तो ये एफ टू ही लग रहा है फोर्स बेटा, इस पर कौन सा फोर्स लग रहा है, केवल एफ टू लग रहा है, नीचे फ्रिक्शन जीरो है, सो केवल एफ टू फोर्स लग रहा है यहाँ पर, friction force ये वाला। So F two is equal to क्या हो जाएगा, F two F two is equal to M A, F two is equal to, वो तो पता है ना कि एफ वन अगर इस पर इधर लग रहा है तो ये भी एफ वन लगेगा, न्यूटन थर्ड लो बेटा, एक्शन रिएक्शन फोर्स होता है ये तो, फ्रिक्शन तो दो सरफेस के बीच में है तो, right. Okay, F two is equal to one M A, one into A, A तो कॉमन है सबका, so F two is equal to क्या आ गया, ए आ गया बेटा, ये हमारी सेकेंड इक्वेशन हो गई, F two is equal to A.
ओके, अब इसके हिसाब से अगर हम निकाल दें, वेल कैलकुलेट कर सकते हैं? नहीं सर अभी तो नहीं, पर एफ टू की वैल्यू तो क्या है, लिमिटिंग फ्रिक्शन है। लिमिटिंग फ्रिक्शन कह रहे हैं ना हम, क्योंकि यहाँ पे स्लाइडिंग कर रहे हैं हम, तो एफ टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये एन टू लगेगा इस पर, इस सरफेस पे देखेंगे तो एन टू कितना होगा, M one plus M two, जो ऊपर का दोनों मास रहेंगे वो भी जुड़ जाएंगे बेटा। मतलब अगर हम इस सरफेस की बात करें, एम एफ टू का वो बना रहे हैं फ्री बॉडी डायग्राम, तो क्या होगा इस पर एफ टू पे देखो, अगर इस पे निकालेंगे तो एन वन आएगा, एन वन आपका इस पे अप्लाई हो जाएगा और उसकी वैल्यू एन वन की क्या होगी, एम जी होगी, यानी कि वन इंटू जी, तो जी हो गया। इस पर करेंगे तो एन वन इधर नीचे काम करेगा, मतलब वन जी नीचे काम करेगा, वन जी एन वन, चलो इसको एन वन ही लिख लेते हैं, कोई कन्फ्यूजन हो बच्चा ना, हाँ एन वन, और इसका एम जी यानी कि वन जी, राइट। और कौन सा काम करेगा फोर्स सर, इस पर एन टू, सपोज इस सरफेस पे एन टू काम कर रहा है इस सरफेस पे, तो ये एन टू, और यहाँ पर एफ वन और बैकवर्ड डायरेक्शन में एफ टू। ये फ्री बॉडी डायग्राम बन गया इसका, वेरी गुड। सो हम ये एफ टू की क्या मान रहे हैं, एफ टू की लिमिटिंग वैल्यू मान रहे हैं, तो एफ टू को क्या करेंगे सर, ये हम कहेंगे कि एफ टू की लिमिटिंग वैल्यू हो गई, क्यों, क्योंकि यहाँ पे हमने पहले स्लाइडिंग मानी है, कहाँ पे, इस वाले सरफेस पे हमने स्लाइडिंग कंसिडर की है। सो ये mu N two is equal to A, और mu N two, N two क्या आएगा, N two is equal to N one plus G, और एन वन की वैल्यू क्या करेंगे, इसके लिए फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे, देखेंगे एन वन की वैल्यू तो जी आ रही है। सो ये कितना हो गया, एन जी प्लस जी मतलब two G, so mu into two G, और टू जी, जी की वैल्यू कितनी है, टेन है, जी की वैल्यू टेन ही कंसिडर कर रहे हैं ना, हाँ। और म्यू की वैल्यू भी रख दो बेटा, म्यू की वैल्यू कितनी है यहाँ पर zero point three, so zero point three into two into ten equal to A, ये कितना आ गया, ए आपका आ गया A is equal to six metre per second square. So A six metre per second square आ गया, तो हमारा एफ आ जाएगा फर्स्ट इक्वेशन से, ए की वैल्यू रख दो बेटा, सिंपल सी बात है। सो एफ इज क्या आ गया, F is equal to eighteen newton आ गया, एफ मैक्सिमम हमारा आ गया एटीन न्यूटन। ये हमारी वैल्यू तो आ गई, लेकिन अब हम देखें कि भाई जब F is equal to eighteen newton है तो हमने स्लाइडिंग इस वाले सरफेस में मानी है, तो इस वाले सरफेस को चेक कर लेते हैं कि भाई यहाँ पे स्लाइडिंग तो नहीं हो रही है। वो कैसे चेक करेंगे, सिंपल सा फर्स्ट वाले जो अपर ब्लॉक है बेटा वहाँ पर उस पर आप इक्वेशन अप्लाई कर सकते हो, या फिर एफ वन की वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हो, राइट। चलो चेक कर लेते हैं। तो फर्स्ट वाले ब्लॉक है जो अपर ब्लॉक है, हम उसी पर क्या करते हैं, फोर्स लगाते हैं बेटा, चेक कर लेते हैं इसकी। ये तो हमारा कॉमन है, तो ये तो हमें पता है कि ये वाला है सिक्स मीटर पर सेकंड आ गया, राइट। उस पर फोर्स कौन कौन सा लग रहा है, एफ वन, एफ आपका इस डायरेक्शन में लग रहा है, एफ वन हमारा बैकवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है बेटा, जी नीचे की तरफ लग रहा है, और एन वन अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, राइट। इसके अलावा कोई फोर्स नहीं, और तो कोई फोर्स नहीं है सर, ये एफ वन है ना, हाँ।
तो ओके बेटा लिखो F minus F one is equal to M A होता है, एम कितना है वन है, सो it is a और ए गिवन है हमें। सो एफ वन कितना होना चाहिए, यहाँ पे हमें एफ दिया है, ये एफ वन निकाल सकते हैं कितना आ गया। सो एफ ये eighteen newton minus F one is equal to A, A कितना हो गया, ए सिक्स है, एम ए हुआ ना, ए एम तो वन है, सो ये सिक्स, सो ये हमारा आ गया F one is equal to कितना ट्वेल्व न्यूटन। अब ये हमारी एफ वन की वैल्यू आई है बेटा, है ना, यहाँ पर कि एफ वन कितना आया ट्वेल्व न्यूटन आ गया। ओके तो अब ये बताओ मुझे, अच्छा ये एफ वन यहाँ से भी निकल सकता था, हम इसके फ्री बॉडी डायग्राम ना ये वाले से, इससे भी निकल सकता था, कोई बड़ी बात नहीं है, इससे निकालो या उससे निकालो। अब ये हमें चेक करना है कि भाई जो एफ वन हमें मिल रहा है ये हमारा लिमिटिंग फ्रिक्शन से ज़्यादा है कि कम है। अगर लिमिटिंग फ्रिक्शन से कम है तो इसका मतलब यहाँ पे मूवमेंट नहीं है इस, इस सरफेस पर, और अगर लिमिटिंग फ्रिक्शन से ज़्यादा है तो इसका मतलब यहाँ पर भी मूवमेंट है, तो हमारी कंडीशन वॉयलेट हो जाएगी। कौन सी कंडीशन, कि वे तीनों एक साथ चल रहे हैं ना, हाँ वो कंडीशन वॉयलेट हो जाएगी। तो एफ वन मैक्सिमम कितना हो सकता है बेटा, F one maximum, F one maximum हो सकता है हमारा लिमिटिंग फ्रिक्शन, और वो होगा हमारा हाँ म्यू एन वन है ना, ये वाला म्यू एन वन। सो ये म्यू, म्यू कितना है जीरो पॉइंट एट है, zero point eight into N one कितना है M one G, M one कितना वन है, एम वन जी है ना, हाँ एम वन है और जी की वैल्यू टेन रख देंगे, one into ten that is eight newton. अरे वाह, एफ वन मैक्सिमम एट न्यूटन हो सकता है, लेकिन हमारा जो कंसिडरेशन हुआ कि भाई ये वाले फ्रिक्शन इस ये वाले सरफेस पे क्या है मूवमेंट है, तो उसकी वजह से हमने एफ टू की मैक्सिमम वैल्यू रख दी और हमारा एफ वन निकल के आ रहा है कितना ट्वेल्व न्यूटन, और एफ वन मैक्सिमम वैल्यू ही एट न्यूटन हो सकती है। That means कि हमारा अजम्पशन क्या है, गलत है, we are assuming it in a wrong fashion. तो क्या होगा, यानी कि हम ये अज्यूम कर रहे थे कि भाई यहाँ पे फ्रिक्शन सबसे पहले स्लाइडिंग होगी, तो अब इसका मतलब ये कह रहा है कि भाई नहीं, नहीं ये नहीं हो सकता, यहाँ पर अगर स्लाइडिंग होगी तो उससे पहले ये लिमिटिंग फ्रिक्शन क्रॉस हो चुका होगा इस पर, ये वाली सरफेस पे। तो क्या करें बेटा अब, कुछ नहीं सर, सिंपल सी बात है कि हम इसको मानेंगे, अज्यूम करेंगे कि भाई पहले हम गलत थे, हम दूसरा केस लेते हैं कि स्लाइडिंग यहाँ पे ले, यहाँ पर शुरू हो गई, ठीक है, हाँ इतना ही करना है हमें। तो स्लाइडिंग अगर यहाँ पे शुरू हो रही है तो क्या होगा, उसके लिए हम देख लेते हैं कि एफ वन की वैल्यू क्या आएगी। एफ वन की मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी बेटा, है ना, स्लाइडिंग शुरू हो गई तो। सो हम करेंगे, ये इक्वेशन तो हमारे पास में ही, एफ इक्वेशन नंबर टू भी हमारे पास में, तो अब उसके लिए इक्वेशन लिख लेते हैं, और ये इक्वेशन, इक्वेशन तो कॉमन ही रहेंगी, सेम फ्री बॉडी डायग्राम थोड़ी चेंज हो जाएगा। तो ये इक्वेशन को हम थर्ड मान लेते हैं, इक्वेशन थर्ड हो गई। तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पर हम कर देते हैं थर्ड इक्वेशन से F minus F one, F one की लिमिटिंग वैल्यू क्या है, एट न्यूटन है, so F minus eight is equal to A, और ए कितना आ रहा है, ए तो हमारे फर्स्ट इक्वेशन से बाई थ्री आ रहा है, तो बेटा ठीक है इसको ए एफ बाई थ्री कर दो, ए कॉमन लिया हमने, सो ये आ गया हमारा F minus F by F by three, F by three is equal to क्या है एट, एट इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, सो एट, ए की वैल्यू रखिए बेटा एफ बाई थ्री, कभी कंफ्यूज हो जाओ, क्यों, क्योंकि हमें एम एफ निकालना है, राइट। तो ये हमारा क्या हो गया देखो, यानी two F by three is equal to eight और ये four, that means F is equal to कितना आया ट्वेल्व न्यूटन। ये हमारी किसकी एफ की मैक्सिमम वैल्यू आ गई, कब, क्योंकि यहाँ पे हमने एफ को क्या लिया है, एफ वन को, एफ वन को मैक्सिमम लिया है कि उसके बाद में तो क्या होगा, स्लाइडिंग शुरू हो जाएगी। अगर एफ, इसका मतलब क्या हो गया कि ट्वेल्व न्यूटन से ज़्यादा हो गया एफ, तो हमारी स्लाइडिंग शुरू हो जाएगी कौन से सरफेस पर, इस सरफेस पे। और ये हमारी एफ टू की लिमिटिंग वैल्यू कब पहुंचेगी बेटा, एफ टू की तो हमें पता है, हमें निकाला था, क्या कैलकुलेट किया था ना, एफ टू मैक्सिमम कितना हो सकता है, mu mu M one plus M two into G. F two की मैक्सिमम वैल्यू कहाँ पर रखी थी हमने, ओके ये वाली आई थी ना उस केस में, तो ये हमारा आया था। चलो एफ टू की मैक्सिमम वैल्यू वापस कर देते हैं, कोई बात नहीं। एफ टू मैक्सिमम, तो इस पर चेक कर रहे हैं हम अब कि भाई ट्वेल्व न्यूटन है तो वहाँ पे एफ वन कितना आ रहा है, देखो एफ वन एफ टू निकाल लेते हैं ना, हाँ इस इक्वेशन में रख के, तो चलो ये कर लेते हैं पहले, ओके कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से कर लेंगे। सेकंड वाले से लग बनाओ equation, F one forward direction में minus F two backward direction में, एफ टू इक्वल टू क्या होना चाहिए, एम ए, ए एम कितना है, मैं मिडिल ब्लॉक की बात कर रहा हूँ बेटा ना, हाँ वन इंटू ए, राइट। तो ये हमारी वैल्यू रखो बेटा, एफ वन की वैल्यू कितनी है, एफ वन की वैल्यू हमने एट ली है इस केस में, so eight minus F two equal to A, A कितना है हमारा, देखो यहाँ पर एफ टू आया है ये, और ए हमारा आ गया एफ टू बाई थ्री यानी कि फोर, सो ये फोर, और ये हमारी एफ टू की वैल्यू आई फोर न्यूटन। यानी इस केस में जब हम ट्वेल्व न्यूटन फोर्स अप्लाई कर रहे हैं और एफ वन की वैल्यू एट न्यूटन है, तो एफ टू की जो वैल्यू आ रही है हमारे पास में वो आ रही है फोर न्यूटन। और अब ये फोर न्यूटन देखो किससे, इससे कम है लिमिटिंग वैल्यू से या ज़्यादा है, ये हम चेक कर सकते हैं बिल्कुल। चलो इसको भी चेक कर लेते हैं बेटा, ये एफ टू मैक्सिमम कर लेते हैं। एफ टू मैक्सिमम कितना है, लिमिटिंग वैल्यू कितनी है एफ टू की, F two max limiting value कितनी है बताओ, mu into M one plus M two, यानी कि M one plus M two कितना हो गया टू इंटू जी, जी कितना है टेन है, और ये एफ टू ये कितना है बेटा, म्यू, म्यू यहाँ पर कितना है देखो एक बार फटाफट, जीरो पॉइंट थ्री दिया है, सो ये आपका zero point three, zero point three into two into ten that is equal to six newton. यानी एफ टू मैक्स कितना है, सिक्स न्यूटन है, और हमारे केस में क्या आ रहा है, एफ टू फोर न्यूटन आ रहा है। तो यानी उस केस में एफ टू मैक्स को क्रॉस नहीं किया इसने फोर न्यूटन ने, that means वहाँ पर कोई स्लाइडिंग नहीं होगी। इसका मतलब क्या हुआ कि अब हमारे जो अजम्पशन है कि स्लाइडिंग अपर वाले ब्लॉक से हो, होगी शुरू, तो वो अजम्पशन हमारा क्या हो गया, अब सही हो गया बेटा, ठीक है। हाँ, क्योंकि अपर वाले पे भी नहीं है स्लाइडिंग और लोअर सरफेस पे इस पे भी नहीं है, समझ गए। हाँ, तो ये सीन है अभी। तो क्या हुआ इसका मतलब कि तीनों जो ब्लॉक है वो एक साथ मूव करेंगे। तो क्या आया हमारा एफ, एफ की वैल्यू कितनी आई, एफ, एफ निकाल लिया हमने, एफ मैक्सिमम कितना हो सकता है, ट्वेल्व न्यूटन। तो जब ट्वेल्व न्यूटन तक है एफ मैक्सिमम, तो हमारा ए कितना आ रहा है, ए हमारा फोर आ रहा है, ट्वेल्व बाई फोर है ना, twelve by three sorry, four आ रहा है, और एफ टू फोर न्यूटन हो गया, एफ वन हमारा कितना आ रहा है, एट न्यूटन आ रहा है। That means कहीं पर भी किसी भी सरफेस पे कोई स्लाइडिंग नहीं है और तीनों ब्लॉक एक साथ मूव करेंगे हमारे, ठीक है। हाँ, तो ये कंडीशन चेक करना है बेटा कि हम कौन सा अजम्पशन ले रहे हैं। सिंपल मेथड है कि आपको ए कॉमन देखना है, ए कॉमन के लिए इक्वेशन हम पहले सबसे पहले ए कॉमन की इक्वेशन लिखेंगे, उसके बाद में क्या करना है कि भाई जो लिमिटिंग फ्रिक्शन है उनको, उनको चेक करना है। हम ये देखेंगे कि भाई कौन से सरफेस पर आपके एक सरफेस में मान लेंगे कि भाई यहाँ पे ये लिमिटिंग फ्रिक्शन है, यहाँ से मूवमेंट शुरू हो सकती है, और उसके हिसाब से फिर हम दूसरी इक्वेशन लिखेंगे, ए की वैल्यू निकाल लेंगे, मतलब एफ की वैल्यू निकालेंगे उसके हिसाब से, राइट। और उसके जब देखेंगे कि वो अगर एफ हम मतलब फोर्स अप्लाई करेंगे तो हमारा लिमिटिंग फ्रिक्शन दूसरे जो सरफेस है कॉन्टैक्ट सरफेस पे वहाँ तो क्रॉस नहीं कर गया, अगर वो क्रॉस कर गया तो हमारा अजम्पशन गलत है, और क्रॉस नहीं किया है तो हमारा अजम्पशन सही है। तो ऐसे देखा इसमें हमने कि हमने पहले नीचे वाले ब्लॉक को देखा था, नीचे वाले सरफेस को देखा कि यहाँ पर पहले स्लाइडिंग शुरू होगी, उसके लिए हमने एफ निकाला तो वो हमारा एटीन न्यूटन आ रहा है, एटीन न्यूटन आया था ना ये, हाँ। तो ये हमारा पता चले कि ये गलत हो गया। कैसे गलत हो गया, क्योंकि उस केस में हमारा जो फर्स्ट वाले की जो मतलब ऊपर वाले सरफेस की जो लिमिटिंग फ्रिक्शन थी मतलब एफ वन, वो हमारा ट्वेल्व न्यूटन आ रहा था, राइट। कितना आ रहा था, ट्वेल्व न्यूटन आ रहा था। मैं वापस एक्सप्लेन कर रहा हूँ बेटा इसको, हाँ ट्वेल्व न्यूटन आ रहा था, लेकिन हमने देखा कि इसकी मैक्सिमम जो वैल्यू है वो तो एट न्यूटन हो सकती है। कितनी हो सकती है, एट न्यूटन हो सकती है। तो that means हमारा जो, और ये जैसे ट्वेल्व एट न्यूटन को क्रॉस करेगी वहाँ पे स्लाइडिंग शुरू हो जाएगी। That means जब यहाँ पे हमारी स्लाइडिंग हम रोकने की कोशिश करेंगे भाई यहाँ पे स्लाइडिंग शुरू होगी पहले, तो हम तो गलत हैं, क्योंकि पहले ऊपर वाले ब्लॉक पर पहले ही स्लाइडिंग शुरू हो गई है, राइट। समझ में आई बात? तो अब क्या हमें समझ में आ गया कि भाई नहीं, नीचे वाले पर नहीं, पहले पहले वाले ब्लॉक पर स्लाइडिंग शुरू होगी। तो हमने फिर पहले वाले जो ऊपर वाला सरफेस है उस पर स्लाइडिंग की कंडीशन ली हमने, और उससे हमारा जो एफ मैक्सिमम आया वो 12 न्यूटन आया। और एफ मैक्सिमम जब 12 न्यूटन हम अप्लाई कर रहे हैं तो हमने देखा कि किसी भी जो दोनों ही केस है, कौन सा, ऊपर वाला सरफेस और नीचे वाला सरफेस, ये वाला सरफेस और इससे ऊपर वाला सरफेस, तो उस दोनों केस में क्या हो रहा है कि किसी तरह की कोई स्लाइडिंग नहीं है, क्योंकि वहाँ पे एफ जो friction force है वो लिमिटिंग वैल्यू को क्रॉस नहीं किया है। That means कि जो तीनों ब्लॉक हैं वो क्या कर रहे हैं, एक साथ मूव कर रहे हैं बेटा, ठीक है। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। अब इस केस में क्या कर रहा है, उसी तरह का वही सेम सा सिमिलर सा केस है, वन के जी, वन के जी, वन के जी, जीरो पॉइंट एट है, वही जीरो पॉइंट थ्री है, लेकिन एफ की वैल्यू यहाँ पर कितनी दे दी इसने, फिफ्टीन न्यूटन दे दी बेटा यहाँ पर, है ना। हमने देखा था कि ट्वेल्व न्यूटन तक तो कोई प्रॉब्लम आती ही नहीं किसी तरह की भी, कितने तक नहीं आती, ट्वेल्व न्यूटन तक प्रॉब्लम नहीं आती है। लास्ट क्वेश्चन में ये तो क्या था ना। अब एक यहाँ पर इसने एफ की वैल्यू फिफ्टीन न्यूटन दे दी और कह रहा है कि find acceleration of the blocks. क्या करना है, ब्लॉक्स के एक्सेलरेशन निकाल रहा है। That means हमें ये तो समझ में आ गया कि ट्वेल्व न्यूटन को जैसे ही उसने क्रॉस कर दिया है, ये चीज़ हमने देखी थी ना, चेक की थी, तो उसने क्या किया, रिलेटिव मोमेंट शुरू हो गया। और सबसे पहले कहाँ पर शुरू होगा रिलेटिव मोमेंट, ऑब्वियसली इस सरफेस पर होगा, है ना। ये हमने लास्ट उसमें क्वेश्चन भी चेक किया बेटा, प्रीवियस क्वेश्चन में। तो ये इस सरफेस पर क्या होगा, आपका स्लाइडिंग शुरू हो जाएगी। That means limiting friction सबसे पहले यहाँ पर पहुँचेगा, तो इसका एक्सेलरेशन क्या होगा, अलग हो जाएगा, किससे, इस वाले से। अब ये इसके लिए लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू, मतलब एफ की वैल्यू कितनी आई थी यहाँ पर लिमिटिंग फ्रिक्शन पहुँचने के लिए, उससे पहले ना देखा था ना मैंने चेक किया था जब इसको किया, तो वो हमारी 18 न्यूटन आई थी। That means यहाँ पर जो 18 न्यूटन को जब क्रॉस करेगा ये एफ, तब यहाँ पे लिमिटिंग फ्रिक्शन पहुँचेगा, है ना, यही था ना केस। हाँ ध्यान करो। तो इसका मतलब सिंपल से हमें समझ में आ रहा है देखने से कि भाई ये दोनों के बीच में तो रिलेटिव मोमेंट शुरू हो गया, इस सरफेस पे तो रिलेटिव मोमेंट शुरू हो गया, लेकिन जब तक एफ की वैल्यू 18 न्यूटन को क्रॉस नहीं करेगी तब तक यहाँ पर लिमिट क्या, हाँ स्लाइडिंग शुरू नहीं होगी, ठीक है। तो that means कि ये जो दोनों ब्लॉक हैं, ये ब्लॉक और ये ब्लॉक, ये दोनों सेम एक्सेलरेशन से मूव करेंगे और अपर वाले ब्लॉक की एक्सेलरेशन अलग हो जाएगा। कोई बात नहीं सर, चलो चेक कर लेते हैं।
तो let us assume कि भाई ऊपर वाले का एक्सेलरेशन ए वन है और इनका दोनों का एक्सेलरेशन क्या हो गया, ए मान लेते हैं इसको, कॉमन एक्सेलरेशन। ये तो समझ में आ गया ना कि दोनों एक साथ मूव करेंगे, क्योंकि एट हमने चेक किया था कि 18 न्यूटन से ज़्यादा फोर्स अगर यहाँ पे नहीं पहुँचता है, मतलब वो 18 न्यूटन नहीं होता तो यहाँ पे स्लाइडिंग शुरू होगी नहीं, जब तक 18 न्यूटन क्रॉस करेगा उसके बाद में यहाँ पे स्लाइडिंग शुरू होगी, ठीक है, हमने ये चेक कर लिया था बेटा, राइट, ओके। लेकिन यहाँ पे 12 न्यूटन से ऊपर पहुँचने के बाद में यहाँ पे स्लाइडिंग शुरू हो जाएगी, तो ये मतलब यहाँ पे तो स्लाइडिंग है, यहाँ पे नहीं है, ओके। तो इसको सोल्व कर दो बस, अब तो हो गया, यही कॉन्सेप्ट था इसमें मेन बात। तो ये देखो इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ ऊपर वाले का, तो यहाँ पर एफ और इधर आपका एफ वन और एक्सेलरेशन क्या है, ए वन है बेटा, A one, right. So F minus F one is equal to M A, M कितना है, वन है इंटू ए वन, और ये लिमिटिंग फ्रिक्शन पहुंच ही चुका है क्योंकि यहाँ पे स्लाइडिंग शुरू हो गई है। सो ये क्या होगा, एफ मैक्सिमम ही लगेगा ना, हाँ। सो एफ माइनस, या ये कहें यहाँ पर क्या गिवन है हमें, 15 न्यूटन तो पहले से ही गिवन है, तो इसकी भी वैल्यू रखो बेटा, क्या दिक्कत है। So 15 minus limiting friction, obviously limiting friction जाएगा सर क्योंकि स्लाइडिंग शुरू हो चुकी है। So mu into M G, M M कितना है, म्यू एम जी, चलो लिख लेते हैं एक बार, into is equal to A one. So 15 minus mu, mu कितना है 0.8 है, एम कितना है 1 है, जी कितना है 10 है, is equal to A one. So it is 15 minus eight is equal to A one, that means A one is equal to seven metre per second square. ये हमारे ए वन की वैल्यू आ गई, हाँ एक ही क्वेश्चन से मिल गई, क्योंकि पिछले सारी मैंने तो हमने पिछले एग्जाम्पल में कर ही ली, इससे प्रीवियस क्वेश्चन में कर ही ली बेटा। और ये दोनों ये भी समझ में आ गया कि दोनों का एक्सेलरेशन सेम रहेगा, तो दोनों क्या कर सकते हैं, एक सिस्टम को कंसिडर कर सकते हैं। तो इस पे कि दोनों को सिस्टम कंसिडर करके मैंने पॉइंट मास ले लिया, तो यहाँ पे एफ टू ये वाला जो है इंटरनल फोर्स बन जाएगा, यहाँ पे फ्रिक्शन है नहीं कुछ भी, तो एक ही फोर्स काम करेगा, जो यहाँ पर एफ वन लग रहा है इधर एफ वन, वो इस पर एफ वन इधर लगेगा, और ये इंटरनल फोर्स बन जाएगा, दोनों को सिस्टम ले लिया हमने तो, ठीक है, क्लियर है ना। सो ये हमारा एफ वन लग रहा है, राइट। और कोई फोर्स नहीं सर, और तो कोई फोर्स नहीं है दोनों पर। M one plus M two यानी कि one plus one two, two G नीचे काम कर रहा है, एन टू इस पर रिएक्शन माने एन टू, तो ये एन टू ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में, इनको दोनों को वो लिया है सिस्टम ना, हाँ, तो यहाँ से नीचे की तरफ एन वन काम करेगी, एन वन, ये इसका फ्री बॉडी डायग्राम हो गया बेटा। लेकिन हमें किससे मतलब है, हमें तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन से मतलब है। So F one is equal to क्या आएगा, M one plus M two, net force F one है इस डायरेक्शन में, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, is equal to A common है, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पे स्लाइडिंग शुरू होगी ही नहीं जब तक एफ की वैल्यू कितनी हो, 18 न्यूटन नहीं होगी।
ये हमने प्रीवियस क्वेश्चन में चेक कर लिया था। अगर आपको सीधा यही क्वेश्चन देता है तो फिर आपको चेक करना पड़ेगा बेटा, जो प्रीवियस क्वेश्चन में जो हमने जो भी एक्सरसाइज की थी ना वो आपको इसमें चेक करनी पड़ेगी कि यहाँ पर स्लाइडिंग मतलब स्लाइडिंग शुरू होती है कि नहीं होती है, इसको चेक करना पड़ेगा। कैसे करना है वो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में डिस्कस कर ही लिया था, ठीक है, उसी प्रोसेस से चेक करना है। सो ये आपका हो गया टू ए और एफ वन, एफ वन कितना है, एफ वन तो हमने यहीं से निकाले थे उसके, क्योंकि लिमिटिंग फ्रिक्शन पहुंच गया है, स्लाइडिंग शुरू हो गई है। सो ये कितना आया था, एट आया था। So eight is equal to two A, that means A is equal to eight by two यानी फोर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये इनका कॉमन एक्सेलरेशन हो जाएगा, किसका, इस ब्लॉक का और इस ब्लॉक का। सो, समझ में आ गया कि ए वन जो हमारा हो गया ऊपर वाले ब्लॉक का, उसका एक्सेलरेशन ए वन आया और इन दोनों का जो कॉमन एक्सेलरेशन है वो four metre per second square आ गया। बेटा सारा लॉजिक का खेल है ज़्यादा। देखो ये क्वेश्चन आपके अच्छे जो क्वेश्चन बनेंगे किसमें, थोड़े से मतलब NEET में अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं और जो JEE में जो अच्छे क्वेश्चन बनेंगे वो इन कॉन्सेप्ट बेस्ड होंगे, किसके, फ्रिक्शन के क्वेश्चन, ठीक है। और बाकी इसमें एडवांस के तो क्वेश्चन बनते ही हैं, JEE एडवांस में जो आपके क्वेश्चन आते हैं वो तो इस तरह के कॉन्सेप्ट बेस्ड होते ही हैं बेटा, ठीक है। तो चलो ये उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा और ब्लॉक और ब्लॉक की जो प्रॉब्लम है उसके सभी कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो गएंगे। हाँ ये लास्ट एक्सरसाइज थी, लास्ट क्वेश्चन था मतलब। तो आपको अगर अच्छा लग रहा है बेटा पढ़ना हमसे और सीखने को मिल रहा है, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में और लाइक करके हमें अपना प्यार हम तक पहुँचाते रहिए, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ अच्छी प्रॉब्लम्स के साथ में, कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ में। तब तक प्रैक्टिस करते रहिए और लगातार कंटिन्यू कंसिस्टेंटली पढ़ाई करते रहिए बेटा, यही आपको रिजल्ट लेके आएगी जो कि आप चाहते हैं उस एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं, साइनिंग ऑफ।